ओके, वेलकम बैक गाइस. ठीक है, तो इस सेल के ओवरव्यू के बाद जो है हमने काफ़ी सारे ऑर्गेनल्स जो हैं सेल के पढ़ लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं या वो लेक्चर नहीं अटेंड करे हैं तो प्लीज़ जाके जो है वाले जो लेक्चर सीरीज़ है उसको पहले अटेंड कर लीजिए। और उसी सीरीज़ में जो है हम अब नया एक ऑर्गेनल पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, जिसका नाम है golgiapparatus. ठीक है, इसको हम पूरा डिटेल में देखेंगे कि golgiapparatus है क्या। तो पहले तो इसको जो डिस्कवर किया था, इसको डिस्कवर किया था कैमिलो गोल्जी ने। ठीक है, नेक्स्ट ये क्या है, एक सेलुलर ऑर्गेनल है। ठीक है ना, ये क्या है, एक सेलुलर ऑर्गेनल है and it is present in eukaryotic organism. मतलब जो बहुत सारे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म हैं उनमें ये गोल्जी बॉडी जो है प्रेजेंट रहती है। और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म कौन होते हैं? यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म हैं जो कि जिनके पास ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ठीक है, और जिनके पास नहीं होता है उनको हम क्या कह देते हैं, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। उसके लिए मैं एक अलग से चार्ट बना दूंगा डिफरेंस यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक पे। ठीक है, नेक्स्ट golgiapparatus को जो है हम manufacturing and shipping centre of cell भी कहते हैं। अब क्यों कहते हैं हमें आगे समझ में आएगा, लेकिन हाँ ये वो है जैसे एक जहाज होता है ना, बहुत सारा सामान जो है ना एक दूसरे देश से किसी दूसरे देश में लेके जाता है, क्योंकि वहाँ किसी चीज़ की ज़रूरत होगी, जिस चीज़ की भी कमी होगी, और वही देश जो है फिर से वापस कोई चीज़ भेज देता है किसी दूसरे। वैसे ही जो है ये golgiapparatus काम करता है, ठीक है, एक शिपिंग सेंटर की तरह। ठीक है ना, आया मतलब शिपिंग सेंटर मीन्स जहाँ से सामान को इधर उधर भेजा जा सके, है ना, एक सेंटर है जैसे शिप के लिए, है ना, लोडिंग अनलोडिंग ऐसे। ठीक है ना। नेक्स्ट जो है it is involve in packaging of protein prior sending to destination. देखो इस, मैंने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वाले जो हमारा लेक्चर सीरीज था मैंने उसमें बताया भी था कि वहाँ पे जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वहाँ पे से जो प्रोटीन फॉर्म हो रहा है ये वहाँ से ट्रैवल करते हुए कहाँ आ जाते हैं, golgiapparatus के पास। यही इन golgiapparatus के पास जो है इन प्रोटीन्स की पैकेजिंग होती है और इस तरीके से पैक, पैकेजिंग होती है पहले, ठीक है, और पूरी चेकिंग के साथ जब तक कि उसको कहाँ नहीं भेज देते हैं, अपने डेस्टिनेशन के पास, है ना। मतलब अपने डेस्टिनेशन के पास भेजने से पहले उसको पूरा अच्छे से जो है बना के उसकी पैकेजिंग कर देते हैं, मतलब ऐसे ही नहीं भेज देते हैं। जैसे आप घर से है ना शादी ब्याह में जाते होंगे तो बिल्कुल कैसे जाते हैं, सज धज के अच्छे कपड़े पहन के, है ना, तो वैसे ही जो है ताकि कोई फॉल्ट ना रह जाए, है ना, दिखने में कोई फॉल्ट ना रह जाए, ये अंदर से आपको भी खुद कोई फॉल्ट ना लगे, ऐसे ही जो है <coughs> सॉरी golgiapparatus क्या करता है, इन प्रोटीन्स की पैकेजिंग को करता है इसकी डेस्टिनेशन के पास या टारगेट के पास भेजने से पहले। तो अब हम इसका structure देख लेते हैं, ठीक है ना। Structure क्या है इसका? It is composed of flattened structure and containing numerous vessel and secretory granule. देखो तो ये इसका structure है golgiapparatus का, ठीक है ना। अब देखो ये कैसे हैं, इसके ऊपर एक के ऊपर फ्लैटेंड है ना सारे के सारे, ठीक है। और कैसे हैं देखो न्यूमरस वेसल है ना, वेसल्स जो हैं, ये वेसिकल्स कहाँ गए भैया, ये रहे, ये वेसिकल्स बन रहे हैं, है ना, वेसिकल ये आ रहा है, है ना, ये नया बन रहा है, ये सिक्रेटरी है, ठीक है ना। बहुत सारे वेसिकल जो हैं, वेसल लिख दिया है मैंने यहाँ पे, न्यूमरस वेसिकल होना था एक्चुअली इसमें, ठीक है ना। और बहुत सारे जो हैं इसके पास ये सिक्रीटरी ग्रैन्यूल्स भी होंगे। तो ये कैसा लगता है, देखो आपने कभी राशन की दुकान में देखा होगा, एक के ऊपर एक जो है बोरी रख देते हैं, या घर में आपने जो है एक तकिया के ऊपर दूसरी तकिया रखते हैं ना, वैसे ही जो है इसका structure नजर आता है, ठीक है ना। इतना क्लियर है I hope. अभी क्या होता है, it appears as a complex array of interconnecting tubule, vesicle and cistern है। देखो इंटरकनेक्ट सारे ट्यूब लाइक structure है, है ना, इंटरकनेक्टिंग है, एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। बोर्ड में दिखाना बड़ा मुश्किल है वैसे, ठीक है, लेकिन जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में इसे देखते हैं तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में हम क्या देखते हैं कि ये ऐसे नज़र आता है जैसे कि ट्यूब्यूल्स एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हों, है ना, वेसिकल्स तो हमें दिख ही रहे हैं एंड सिस्टर्न। अब हम इनको अलग-अलग पोर्शन जो इसके ये हैं देख लेते हैं, ठीक है, क्या है। तो सिस्टर्ने क्या है, it is the simplest unit of Golgi apparatus, ठीक है। तो सिस्टर्ने जो है सिंपलेस्ट यूनिट है किसकी, golgiapparatus की। ये फ्लैटेंड होता है, प्लेट लाइक होता है, जैसे प्लेट देखी होगी ना आपने शादियों में जैसे जाते हैं तो एक के ऊपर एक के ऊपर एक प्लेट रखी रहती है, तो ये ऐसे ही नजर आता है प्लेट, या फिर सॉसर लाइक, है ना, एंड हेल्ड पैरेलली। तो देखो यहाँ पे भी जो है ये पैरेलली रन कर रहे हैं ना एक दूसरे के, ठीक है, तो ये पैरेलली जो है एक दूसरे के रन करते हैं। और पैरेलल मतलब क्या होता है, two lines that never meet each other, ठीक है ना, दो, वो दो लाइनें जो आपस में कभी नहीं मिलती हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट देखते हैं हम, each stack forms the dictyosome. तो एक एक स्टैक जो है क्या फॉर्म कर देता है, डिक्टियोसोम <coughs> बना देता है। नेक्स्ट है इसका <coughs> सॉरी, नेक्स्ट है इसका ट्यूब्यूल्स। ट्यूब्यूल्स मतलब नाम से पता चल रहा है ट्यूब लाइक structure, और ये थोड़ा बहुत सिमिलर है जब हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पढ़ा हो, याद रखना। नेक्स्ट आता है हमारे वेसिकल्स। अब देखो इसके जो वेसिकल्स है ना, देखो हाँ, मैंने वेसिकल्स के बारे में पहले भी बता चुका हूँ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, एक और बार बता देता हूँ। देखो ये यहाँ पे जो ये golgiapparatus है, ये ना यहाँ पे पहले ऐसे बड लाइक, अ, फॉर्म बना देगा और यहीं से फिर जो है ये पिंच ऑफ हो जाता है, ये इससे अलग होके बना के एक अलग वेसिकल बना देता है, ठीक है। इतना क्लियर है I hope आप सबको। अब पहला है हमारे पास ट्रांजिशनल वेसिकल, ठीक है। तो जो ट्रांजिशनल वेसिकल है ये स्मॉल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, एंड विद लिमिटेड वेसिकल, मतलब वेसिकल हैं पर लिमिटेड है, कम है। नेक्स्ट आता है हमारे पास सिक्रीटरी वेसिकल। देखो नाम से ही पता चल रहा है सिक्रीटरी मतलब बना है सिक्रीशन में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हो। देखो ये वेरिड साइज का होता है and discharge from the margin, margin से जो है डिस्चार्ज होता है। ये देखो ये रहा, यह रहा हमारा सिक्रेटरी वेसिकल। नेक्स्ट आता है हमारा क्लैथरिन कोटेड वेसिकल। ये इंपॉर्टेंट वाला है भैया, क्लैथरिन कोटेड वेसिकल। क्यों? एक तो ये होता है स्पेरिकल, 50 माइक्रोमीटर होता है ये डायामीटर में। इसका जो इंपॉर्टेंट रोल है ये है इंट्रा, ये क्या है, ट्रैफिक को देखता है, इंट्रासेलुलर ट्रैफिक को देखता है, किसके, मेम्ब्रेन के, किसके, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और golgi apparatus के, है ना। तो देखो मैंने पहले भी बताया गोल्जी और Golgi apparatus and endoplasmic reticulum के बीच में क्या देखता है, ये ट्रैफिकिंग की, ट्रैफिकिंग को देखता है, है ना। मतलब जैसे कौन सा प्रोटीन आ रहा है, कैसे जा रहा है, है ना, आगे देखते हैं हम इसे कैसे होता है, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको जो है समझ आ गया होगा, ठीक है। मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी बोला है ताकि आपको टू एक्स की स्पीड में ना सुनना पड़े, बहुत जल्दी जल्दी बोला है, ठीक है। फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है मैंने बहुत जल्दी बोला है तो आप प्लीज़ पीछे जाके जो है एक बार फिर से ये सब रिपीट करके देख सकते हैं या सुन सकते हैं। फिर भी कोई पॉइंट समझ में ना आए तो कमेंट करके बता देना, मैं उसे नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करके ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। या जब कभी भी आपका कमेंट आएगा I will try to sort it out, ठीक है ना। अब हम <coughs> सॉरी इस golgiapparatus के फंक्शंस को देख लेते हैं। फंक्शंस क्या हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। ये डायग्राम है, ठीक है ना, फंक्शंस देख लेते हैं, ठीक है। It is referred as traffic police, इसको जो है ट्रैफिक पुलिस की उपाधि दी गई है। क्यों दी गई है? देखो ट्रैफिक पुलिस का काम क्या होता है, वो एक जगह पर खड़ा रहता है, देखता है कि गाड़ियां कहाँ से आ रही हैं, किस तरफ पहले भेजनी है, किस तरफ उसके बाद भेजनी है। तो ट्रैफिक पुलिस काम का, का काम क्या है एक्चुअली, ट्रैफिक को मेंटेन करके रखना एक, अनवांटेड कहीं पे कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, है ना, दो व्हीकल के बीच में कॉलिजन ना हो जाए। तो सेम, सेम काम क्या है इस गोल्जी बॉडी का है, है ना। ये क्या करता है, ये एज अ ट्रैफिक पुलिस जो है यहाँ पे काम कर रहा है। जो कोई भी प्रोटीन आ रहा है, है ना, उसको बोल रहा है भैया आप पहले लाइन से जाओ, है ना, इनको फिर रोक के रखेगा कि आप यहाँ पर रुके रहो, फिर जब ये चले जाएंगे फिर इनको भी बोलेगा आप भी जाओ, है ना। In animal acts as a packaging and exocytosis of following. अभी जो एनिमल हैं, एनिमल सेल्स जो हैं एक्चुअली, ठीक है, उनमें ये क्या काम करता है, एक तो पैकेजिंग का काम करता है, पैकेज करने के बाद एक्सोसाइटोसिस मतलब उसको बाहर भेज देना in form of secretory granules. तो कहाँ कहाँ पे है ये, चलो देखते हैं। जाइमोजन्स ऑफ पैनक्रियाटिक सेल्स, ठीक है, तो पैनक्रियाटिक सेल्स की एक जाइमोजन हो गई, इसको हम डिटेल में देखेंगे जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे बस हमें ये रोल जानना है कि पैनक्रियाटिक सेल्स की zymogen. Now mucus of goblet cells of intestine, <coughs> हमारे पेट में क्या होती है, कुछ गॉबलेट सेल्स होती हैं, इसके अंदर क्या होता है, पानी भरता जाता है, भरता जाता है, एक टाइम ऐसा आता है जब गॉबलेट सेल्स फट जाती हैं।
और जो आपके पेट के बाहर ये पूरा जीआईटी जो आपका ट्रैक्ट है वहाँ पे जो है ये म्यूकस की एक लाइनिंग बना के रखता है, ठीक है, ताकि जो भी आप खाना खाएं वो स्मूथ स्मूथली आपके पेट में जाए और इंटेस्टाइन तक पहुंचे और इजीली डाइजेस्टेबल हो जाए। तो म्यूकस का जो है ये काम होता है। I hope ये आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट है भैया lactoprotein, and the lactoprotein it is present in mammary gland. Okay, next it is, it helps in formation of plasma membrane and lysosome. देखो भाई, जो सेल मेम्ब्रेन की, देखो सेल मेम्ब्रेन ना बहुत सारे प्रोटीन से, अलग-अलग प्रोटीन से मिलकर बना है। सेल मेम्ब्रेन को जब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे, ठीक है, आगे तो मैं जो लेक्चर बनाऊंगा उसमें हम देखेंगे सेल मेम्ब्रेन को, ठीक है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक अकेले से नहीं बनी हुई है, बहुत सारे प्रोटीन से मिलके बनी है, लिपिड से बन के मिली है ना, कार्बोहाइड्रेट्स वहाँ प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी हमने पहले वाले लेक्चर में देखा था, हमने यहाँ पे golgiapparatus भी हेल्प कर रहा है in the formation of plasma membrane and also in the formation of lysosome. तो और लाइसोसोम का function क्या होता है? किसी भी डेड सेल को एंगल्फ कर देना, डाइजेस्ट कर देना, जिसकी बॉडी को जरूरत नहीं है। अच्छा, लाइसोसोम किसके पास एब्सेंट होता है? कमेंट करके आप बता देना, क्योंकि मैं अर्लियर एक लेक्चर में बता चुका हूं। Okay guys, next, it is involve in the transport of limit sorry lipid molecule around the cell. इसका काम क्या होता है कि जो सेल है उसके अराउंड जो है लिपिड को जो है ट्रांसपोर्ट करा सके जब कभी भी उसको जरूरत हो। नेक्स्ट है it is a major site of carbohydrate synthesis. देखो कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस के लिए भी जो है ये एक मेजर साइट है। कभी अगर बॉडी को ऐसे जरूरत पड़ गई तो हाँ वहां से भी हम ले सकते हैं, ठीक है ना। तो कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस के लिए भी ये भी एक जरूरत है। Now it is involve in the secretion of material of primary and secondary cell wall. तो प्राइमरी और सेकेंडरी जो सेल वॉल होती है उसके लिए जो भी मटेरियल चाहिए होता है वो कहाँ बनता है? इस golgiapparatus के पास, इस गोल्जी बॉडी के पास, ठीक है ना। और वो कौन कौन से हैं? लिपिड्स हैं, सेलुलोज हैं, लाइनिन है, है ना, और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, वो मैंने यहाँ पे लिखे नहीं है, बट इंपॉर्टेंट ये हैं लिपिड, सेलुलोज एंड लाइनिन। और ये कहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं? सारे के सारे सेल वॉल की फॉर्मेशन में, ठीक है। तो I hope guys आपको ये सब जो है समझ आया होगा। मैंने काफ़ी जल्दी जल्दी बोला है ताकि आपको टू एक्स की स्पीड में जो है इसे सुनना ना पड़े, ठीक है। फिर भी आपको कहीं पे कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके जो है मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। I hope ये पूरा जो है आपको गोल्जी बॉडी जो है आपको समझ में आया होगा, ठीक है। इसका जो भी डेफिनेशन है, structure है, इसके टाइप है और जो function है और डायग्राम भी मैंने यहाँ पे बता दिया, ठीक है। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर इंस्टाग्राम में भी मैंने जो है ये डाल दिया है, ठीक है। तो okay guys, thank you, take care and please like, share और subscribe करना ना भूलें।